Kishori Lal Sharma इस समय है जो कि अमेठी से चुनाव जीत कर आए हैं। smriti ईरानी को उन्होंने चुनाव को हरा में हराया है। किशोरी लाल जी, आपका अभिनंदन है। पहले तो आपको शुभकामनाएं, आपकी एक बड़ी जीत हुई।
Thank you.
जी किशोरी लाल जी, मेरा प्रश्न है कि आखिरकार आखिरकार क्यों आपको लगता है कि आप जीत गए? एक ऐसी बाजी जो थोड़ी कठिन थी लेकिन आप आसानी से जीत गए।
नहीं, ये क्वेश्चन क्या है मैं समझ नहीं पा रहा हूँ।
सब सवाल यही है कि आखिरकार आप जीत कैसे गए? एक बाजी जो कहने को कठिन थी लेकिन आप आसानी से जीत गए। इतनी बड़ी जीत आपकी क्यों हुई और कैसे हुई?
ये जनता ने जिताया मेरे को, ये जनता ने जिताया मेरे को अमेठी की।
जी, और आपको क्यों लगता है कि इन
जनता ने आसान बनाई मेरी जीत,
जी, और क्यों आपको लगता है कि इंडिया alliance इंडिया alliance को उत्तर प्रदेश में एक बड़ा मैंडेट मिला, अयोध्या तक में इंडिया alliance जीत गया, कारण क्या रहा इसका?
क्योंकि क्योंकि वोट का डिवीज़न नहीं हुआ। अगर वोट का डिवीज़न नहीं हुआ तो उसका नेचुरली कि हमको फ़ायदा मिला उसका।
लेकिन देखिए, वोट का डिवीजन तो पिछली बार भी कहा जा रहा था सपा बसपा का बेजोड़ alliance है, लेकिन तब भी bjp चौसठ सीटें जीत कर आ गई थी। लेकिन इस बार आपको एक फैक्टर क्या लगता है कि जिसकी वजह से वो जीत हुई? क्योंकि इस बार राम मंदिर भी बना था, एक राम लहर की भी बात हो रही थी।
भैया वोट का वोट का वोट का वोट का बिखराव नहीं हुआ। दूसरा, जो आपने bjp ने भगवान राम को एक इलेक्शन का इलेक्शन का मुद्दा बना दिया। भगवान राम तो आराध्य हैं, सबके हैं, मेरे भी हैं, तो वो इलेक्शन का वस्तु नहीं है राम, भगवान राम। तो लोगों ने समझा इस चीज़ को कि bjp भगवान राम को चुनावी वस्तु बना रही है। भगवान राम सबके हैं, हिंदुस्तान के कन कन में बसे हुए।
जी, और आपको लग
लोग समझ गए इस चीज़ को। जो
लेकिन देखिए, दूसरी तरफ से यानी आपके alliance की तरफ से कुछ नेताओं ने राम, प्रभु राम पर, राम मंदिर पर सवाल भी उठाए, लेकिन उसके बावजूद bjp की हार हो गई। क्या आपको लगता है कि हिंदू वोट भी डिवाइड हुआ और मुस्लिम वोट कंसोलिडेट हुआ, जो कि चुनावी भी विश्लेषक अनुमान लगा रहे हैं?
अरे नहीं भैया, ऐसा है, सुनिए सुनिए, ये जो है ना, आप सवाल मेरे मुंह में डाल रहे हैं, ऐसी बात नहीं है। लोगों ने समझ लिया इस चाल को कि भैया ये भगवान राम को, क्योंकि ये क्या कह रहे थे, हम उनको लाएंगे जो आ, आ, राम को लाए हैं। राम कोई लाने की वस्तु है? राम थे, हैं और रहेंगे।
जी, लेकिन देखिए आप
क्या ये बात सही BJP वाले कर रहे थे कि हम जो भगवान को लाए हैं हम उनको लाएंगे? भगवान को कोई लाने वाला पैदा हुआ है अभी तक?
राहुल rahul gandhi, rahul gandhi जी रायबरेली से लड़े और आप अमेठी से लड़े, क्या आपको लगता है कि rahul gandhi ने आपको एक बड़ा मौका दिया?
जी
अगर वो भी अमेठी से लड़ते तो चुनाव जीत सकते थे, इसका मतलब?
ये तो पार्टी का फैसला था, जो पार्टी का फैसला हुआ मैंने भी उसका पालन किया। राहुल जी के लिए जो पार्टी ने फैसला किया राहुल जी ने उसका पालन किया।
तो कि-, किशोरी लाल जी, जब आपकी अनाउंसमेंट हुई, चुनाव, आप चुनाव लड़ रहे हैं, तो मैंने पहला आपका रिएक्शन देखा, आप, आपको शायद जानकारी नहीं थी कि आप चुनाव लड़ रहे हैं, आपने सवालों को अवॉइड किया। आप थोड़ा शौक थे कि आपको चुनाव लड़ने को बोला गया है, आपके लिए सरप्राइज थी बात?
नहीं देखिए, मैं 40 साल से उस क्षेत्र में काम करता हूँ, ठीक है ना, ये आपको पता होना चाहिए।
जी,
और मैं चुनाव, सारे चुनाव, राजीव जी का एक चुनाव छोड़ दीजिए 81 का, उसके बाद फैमिली के सारे चुनाव तकरीबन मैंने लड़ाए हैं। राहुल जी को 2012 तक मैं राहुल जी की कॉन्स्टिट्यूंसी देखता था, तो उसके बाद मैं नेशनल सेक्रेटरी बना ऑल, ऑल इंडिया congress कमेटी का, और तकरीबन सारे चुनाव मैंने ही लड़ाए हैं वहाँ पे।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए, इस अहम दिन पर अपनी बात को रखने के लिए। मैं।